हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं Rashmi और आप मेरे साथ देख रहे हैं Zaika-E-Rasoi। दोस्तों, bhindi ki sabji तो आपने कई बार बनाई होगी, पर इस तरीके से bhindi ki sabji आपने कभी नहीं बनाई होगी। तो आज हमने यहाँ पर ली है bhindi और bhindi को हमने इस तरीके से कट कर लिया है छोटे-छोटे पीसेस में, और एक bhindi से हमने चार पीस किए हैं और उनको हाफ हाफ कर लिया है। और लिया है यहाँ पर दो टमाटर मीडियम साइज़ के और मीडियम साइज़ की दो बड़ी प्याज जिन्हें हमने चॉप कर ली है। और थोड़ी सी प्याज हमने ये ली है बेबी अनियन, जो बहुत छोटी-छोटी सी है और इससे भी छोटी हो तो ज़्यादा बेहतर है, और जो ज़्यादा बड़ी थी उनको हमने ऐसे हाफ हाफ कर लिया है। और ये जो प्याज इसमें अलग से होती है ना, बड़ा मज़ा देती है। और साथ में ली है हरी मिर्च, जिन्हें हमने bhindi की तरह ही कर लिया है लंबा लंबा कट। अब यहाँ पे हम एक पैन लेंगे और पैन में हम डाल लेते हैं थोड़े से मसाले जिन्हें हम रोस्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमने ज़ीरा लिया है एक स्पून, और एक स्पून लिया है मेथी दाना, और दो स्पून हम ले रहे हैं यहाँ पे सौंफ, और एक स्पून ले रहे हैं हम यहाँ पे राई सरसों, और थोड़ी सी हमने ली है हींग। और इन सब चीज़ों को हम थोड़ी सी देर रोस्ट करेंगे, यानी कि एक मिनट तक हमें इन्हें रोस्ट करना है। ज़्यादा देर नहीं रोस्ट करना, ना तो कलर चेंज करना है इनका, बस एक मिनट तक। तो ये सारी चीज़ें हमारी रोस्ट हो गई हैं, गैस हमने बंद कर दी है। अब यहाँ पर हम थोड़े से ड्राई मसाले डाल लेते हैं। ये हमने यहाँ पर लिया है दो स्पून धनिया पाउडर, एक से डेढ़ स्पून हमने ली है लाल मिर्च पाउडर, और आधा से थोड़ा कम स्पून लिया है हल्दी, और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है। अब इन सारे मसालों को हम इसी गरम मसाले में मिक्स कर देते हैं। मतलब ये गरम है ना अभी मसाला, तो हम इन सारे मसालों को इसमें गरम कर देते हैं ताकि इनका मॉइस्चर निकल जाए और इनमें भी एक अच्छी सी खुशबू आ जाए। पर ध्यान रहे यहाँ पर गैस चालू नहीं है, गैस बंद है, बस हमारा जो पैन है वो गरम है और मसाले गरम हैं। तो इन सारे मसालों को भी हमने, अ, मिक्स कर लिया है, इसमें थोड़े से गर्म हो गए हैं तो उनको हम पाउडर बना लेते हैं। तो ये देखिए हमने इनका पाउडर बना लिया है और जो bhindi थी उनको हमने एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इस सारे मसाले को हम bhindi पर डाल देंगे और बहुत अच्छे से इनको हम मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो सारा मसाला है रोस्ट किया हुआ, पाउडर बनाया हुआ, ये भिंडियों पर अच्छे से कोट हो जाए। और ये देखिए दोस्तों, हम अच्छे से बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर देना है ताकि हर एक bhindi पर अच्छे से मसाला लग जाए। और ये देखिए सारा मसाला अच्छे से लग गया है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, अभी तो बना भी नहीं है, इससे पहले खुशबू आ रही है। तो अब हम कर लेते हैं एक पैन में ऑयल गरम, यानी कि मैंने एक आयरन की कढ़ाई ली है। मैं ज़्यादातर आयरन की कढ़ाई ही यूज़ करती हूँ, तो कोशिश करें आप लोग भी करें, इससे आयरन की कमी भी पूरी होती रहती है। तो ऑयल को हम बहुत धीरे धीरे स्लो फ्लेम पर गरम करेंगे ताकि अच्छे से धुआं निकल के गर्म हो जाए। सरसों का ऑयल है। और सबसे पहले हम इसमें ये प्याज डालेंगे, बेबी अनियन। इसको हम हल्का सा फ्राई करेंगे, ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना हमें, इसे बहुत हल्का हल्का फ्राई करना है, लाइक, लाइक पिंक कलर हो जाए प्याज का, हल्का पिंक। फिर हम इसको निकाल लेंगे।
क्योंकि अभी हमें इसे हाफ़ ही हाफ़ करना है, ज़्यादा नहीं करना। अब देखिए बस हो गई है हमारी प्याज पिंक। तो अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं सारी प्याज को। ये देखिए इतनी पिंक कर लेना है हमें ये प्याज। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया है दोबारा से थोड़ा। अब इसमें डाल देते हैं हम एक स्पून ये कलौंजी। इसमें कलौंजी का तड़का लगता है ये वाली bhindi में। अब इसमें डाल देते हैं हम प्याज जो हमने चॉप करके रखी थी। जब कलौंजी थोड़ी सी चटक जाए तो उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज हम डाल के थोड़ा सा इसको हम गुलाबी कर लेंगे। ये देखिए प्याज हमारी गुलाबी हो चुकी है इस तरह से। अब इसमें डाल देंगे हम दो स्पून भर भर के लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको भून लेंगे। तब तक भूनेंगे थोड़ा सा ताकि इसका जो लहसुन का कच्चापन है वो दूर ना हो जाए। और फिर इसमें डाल देंगे अपनी ये जो बेबी अनियन हमने फ्राई करके रखी है उसको भी इसमें डाल के थोड़ी सी देर इसी तरह चलाते रहेंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने भिंडियाँ रखी हैं अपनी मसाला लगाकर, ये सारी bhindi हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ऑयल में और प्याज वगैरह सब कुछ इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए अभी दोस्तों आप यकीन मानिए इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से, बहुत अच्छी। जो मसाले हमने रोस्ट करके डाले हैं ना उनकी लाजवाब खुशबू है। आपने इससे पहले कभी नहीं बनाई होगी इस तरह से bhindi. और फिर हम इसमें डाल देंगे मिक्स करने के बाद अपना ये जो टमाटर है हमने चॉप करके रखा है और हरी मिर्च साथ में इसको भी डाल देंगे और मिक्स कर देंगे बहुत अच्छे से। और स्लो फ्लेम रखी है हमने अभी यहाँ पर, स्लो टू मीडियम। और अब हम इसको रखेंगे ढककर पकने के लिए। जब ढककर रखेंगे तो स्लो फ्लेम रखेंगे, बिल्कुल स्लो, ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए दो मिनट के बाद हमने इसको खोल कर देखा है तो ये थोड़ी थोड़ी गलने लगी हैं। अब इसको हम थोड़ा चला देंगे और चलाना बहुत आराम से है, हमें इनको दूसरी सब्जियों की तरह नहीं चलाना ताकि हमारी bhindi साबुत रहें, टूटे ना, घुटे ना। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो नमक है bhindi का वो चेक कर लेते हैं। तो नमक थोड़ा सा कम था तो इसलिए मैं और डाल रही हूँ। अब भिंडियों को हमने पहले ही चला दिया था तो अभी हम चलाएँगे नहीं, नमक डालकर ऐसे ही ढक देंगे और फिर से दो मिनट के लिए पकाएँगे। दो मिनट के बाद हम इसको फिर से खोलेंगे। तो ये देखिए दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसको चलाएँगे, मिक्स कर देंगे। जो नमक है हमारा वो भी सारे में चला गया होगा और अब मिक्स करेंगे, क्योंकि फ़ौरन चलाते तो फिर ज़्यादा इतना भी नहीं चलाना कि भिंडियाँ हमारी घुट जाएँ। और चलाने का तरीका ये रहेगा, इस तरीके से आपको चलाना है हर बार। तो नमक अब बिल्कुल इसमें परफेक्ट है।
सूखी सब्ज़ी में क्या होता है कि नमक अगर पहले ही हम चेक कर लें और डाल लें तो ठीक रहता है, अगर कम रह जाए बाद में तो फिर अच्छा वो अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता। तो ये देखिए अब इसका जो ऑयल था वो ऊपर आने लगा है धीरे धीरे। तो अब हम इसको ढकेंगे नहीं, अब पूरा टाइम हम इसको खोल कर ही पकाएंगे और स्लो ही फ्लेम रखेंगे, नहीं तो नीचे से जलने लगेंगी bhindi. और ये देखिए चलाने का तरीका यही रहेगा। तो ये देखिए काफ़ी देर के बाद ऑयल छोड़ने लगी हैं भिंडियाँ। अब इसमें पानी का असर बिल्कुल नहीं है। तो हमारी bhindi ऑलमोस्ट तैयार हो गई हैं। अब हम इसको कर लेते हैं डिश आउट। तो चलिए ये देखिए हमारी भिंडियाँ कितनी बेहतरीन बनी है, लाजवाब खुशबू तो वाह बहुत ही अच्छी है। तो ये देखिए ये जो इसमें प्याज पड़ी है दोस्तों, हर एक प्लेट में एक एक प्याज आप ज़रूर दें, बहुत अच्छी लगती है खाने में। इसमें हल्का हल्का क्रंच होता है और प्याज की जो हल्की मिठास होती है ना, वो इसके टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ा देती है। तो आप लोग सबको ज़रूर दें एक एक प्याज। और ये जो ऑयल रह जाता है ना बाद में कढ़ाई में, तो क्या करें, जब आप रोटी बनाएं तो एक रोटी इसमें ज़रूर घुमा दें, जैसे घी लगाते हैं इस तरीके से, और फिर उस रोटी को खाएं, उस रोटी से सब्ज़ी खाएं तो और ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो दोस्तों ये देखिए फूली फूली रोटी के साथ और ये bhindi की करारी सब्ज़ी खाएं तो बहुत टेस्टी लगेगी। तो दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को मेरी ये रेसिपी? अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलती हूँ, मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।